Hello everyone, welcome back to our channel PCMB digital Gurukul. तो बेटा यहाँ पर अभी हम Joints की बात करेंगे, जिसमें हम बताएंगे Joints के बारे में आपको। तो Joints are the essential for all type of movements, ऐसा हम जानते हैं। लोकोमोटरी मूवमेंट्स इसमें कोई एक्सेप्शन नहीं है। Joints are point of contact between bones और between bones and cartilages. Force generated by muscle is used to carry out movement through joints. Where the joint act, जो मेन जॉइंट होता है वो फलक्रम की तरह काम करता है। फलक्रम मतलब जो हम बचपन में खेला होगा, अगर हमने शीशो तो उसके जो सेंटर में होता था, right. Joints have been classified into three types. Fibrous joint जिसमें कोई मूवमेंट नहीं होती, जैसे flat skull bones having dense fibrous connective tissue in the form of sutures cranium में। इन कार्टिलेजिनस जॉइंट थोड़ी बहुत मूवमेंट हो सकती है। जॉइंट टुगेदर विद, जिसमें बिटवीन बोन और कार्टिलेज है। जॉइंट बिटवीन एडजेसेंट वर्टेब्रास, यानी कि इंटरवर्टेब्रल Joints जो हैं वहाँ पर इंटरवर्टेब्रल डिस्क जो है उसकी बात कर रहा है वो बेसिकली कि वहाँ पर ऐसा हो सकता है। साइनोवियल Joints में फ्लूइड फिल्ड होता है between articulating surface of two joints. पहले में सिर्फ बोन थी, दूसरे में कार्टिलेज आ गई थी, अब फ्लूइड आ गया है। इसमें मूवमेंट हो सकती है, जैसे ball and socket joint between humerus and pectoral girdle, जो कि अभी आपने पढ़ा ग्लेनॉइड कैविटी में है। Hinge joint, pivot joint, gliding joint between carpals, saddle joint between carpal metacarpal और ऑफ थंब। और ये सब आपको भी मैंने पिछले वाले सेक्शन की वीडियो में बताए हैं कि ये सब Joints कहाँ कहाँ पर होते हैं। इस डायग्राम में आप ये चीज़ें देख भी सकते हैं। Thank you so much for watching, keep supporting us.